नमस्कार, News India 24/7 के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय त्रिवेदी। दक्षिण भारत में कन्याकुमारी से शुरू हुई Rahul Gandhi की यात्रा अब उत्तर भारत में पहुंच चुकी है। कांग्रेस को यकीन है कि इस भारत जोड़ो यात्रा से वो 2024 में दिल्ली की सत्ता पर वापस काबिज हो सकती है। इसको यथार्थ के धरातल पर लाने के लिए कांग्रेस सांसद राहुल कड़ी मेहनत कर रहे हैं। इतना ही नहीं, वो केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधने में भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान Rahul Gandhi आरएसएस पर भी हमलावर हैं। वरुण गांधी की कांग्रेस में एंट्री को लेकर पूछे गए सवाल पर भी राहुल ने दो टूक कहा कि मैं उनसे मिल सकता हूं, गले लग सकता हूं, लेकिन मेरी विचारधारा उनकी विचारधारा से नहीं मिलती। मैं आरएसएस के दफ्तर में कभी नहीं जा सकता। राहुल के आक्रामक तेवर को देखते हुए राजनीति के जानकारों का मानना है कि रणनीति भले ही कांग्रेस की हो, लेकिन इसके पीछे दिमाग सात समंदर पार Sam Pitroda साहब का है। Sam Pitroda Rahul Gandhi को राजनीतिक सलाह देने का काम करते रहे हैं, जिन्हें राहुल की छवि में आए बदलाव का क्रेडिट दिया जाता रहा है। आपको बता दें कि Sam Pitroda साहब को भारत में कंप्यूटर क्रांति का जनक भी कहा जाता है और 80 के दशक को जो लोग याद करते हैं वो Sam Pitroda साहब के जलवा को समझते होंगे। भारत जोड़ो यात्रा और कांग्रेस समेत तमाम मसलों पर बातचीत करने के लिए अमेरिका से हमारे साथ जुड़ रहे हैं कांग्रेस के चाणक्य माने जाने वाले Sam Pitroda. Pitroda साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। नया साल आपको मुबारकबाद। आपका जो आइडिया है भारत जोड़ो यात्रा का, उसको आज अब करीब करीब लास्ट स्टेप पर पहुंच गया, लास्ट माइल पर, कैसे आप देख रहे हैं?
सबसे पहले मैं आपके लिए एक करेक्शन करूंगा
जी
कि न तो मैं इसके पीछे मेन आइडिया हूं, न तो मैं Rahul Gandhi का आप जैसा मानते हैं वैसा सलाहकार हूं,
जी सर, देश मानते हैं, देश में ज्यादातर लोग ऐसे मानते हैं।
न तो ये no, I think we need to put things in perspective कि ये गलत बात है कि मैं एक बहुत बड़ा सलाहकार हूं और ये भारत जोड़ो यात्रा मेरा विचार था, ये झूठ है।
Yes sir. जी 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 जी।
So let us just start with an idea
Yes
कि मैं एक कांग्रेस कार्यकर्ता हूं,
जी,
मैं ये विचारधारा में
विश्वास करता
जुड़ा हुआ हूं पहले से, जन्म से।
जी जी।
मैंने राजीव गांधी के साथ काम किया,
जी,
मैंने मनमोहन सिंह जी के साथ काम किया और मैं हजारों लोग जो कांग्रेस में हैं वैसा ही एक कांग्रेसमैन हूं।
जी, ठीक है। तो अब आप कैसे देख रहे हैं एक कांग्रेसमैन के तौर पर?
देखिए, आज देश में जो लड़ाई चल रही है
जी,
वो लड़ाई एक विचारधारा की है।
जी,
हमारा जन्म 1942 में एक छोटे से गांव में उड़ीसा में हुआ था।
जी।
इस गांव में हमारे छोटे घर में 5 बड़ी बड़ी छवियां लगाई जाती थी।
जी।
गांधी जी, नेहरू जी, सरदार पटेल, मौलाना आजाद और सुभाष चंद्र बोस। हम जहां रहते थे वहां सामने मुस्लिम थे, साइड में सरदार जी थे, दूसरी तरफ जैन फैमिली था और पीछे उड़ीसा के ट्राइबल लोग थे।
जी।
हम सब ये मान के जी रहे थे कि हिंदुस्तान सबका है,
जी। जी,
सब समान है, सबको रिस्पेक्ट, भाईचारे के साथ रहना है। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था उस वक्त, उसमें क्लियरली बताया गया कि किस तरफ का देश हमें बनाना है।
जी,
हमें ना हिंदू राष्ट्र बनाना है, हमें ना गांव-गांव में हेट फैलाना है,
जी,
हमें किसी के धर्म के बारे में ना कुछ बुरी बात कहनी है। आप क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, कैसे रह रहे हैं,
जी,
उसके बारे में चर्चा नहीं करनी है। ये जब बिखर रहा है
जी,
तब हमें बड़ा दुख होता है
जी। तो आपको लग रहा है जी,
कि ये देश उल्टी दिशा में जा रहा है।
जी,
इससे देश को इकोनॉमिक नुकसान होगा, देश में झगड़ा बढ़ेगा, नौकरियां कम होगी और हमें जो देश को आगे बढ़ाना है सो सबको साथ लेके जाना है। ये तो सब कह रहे हैं सबका साथ सबका विकास, और करते हैं बिल्कुल उल्टा।
जी, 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 यही मैं आपसे जानना चाहता था कि सर, प्रधानमंत्री जी का तो ये नारा ही है कि सबका साथ सबका विकास, पहली बात। और दूसरा, क्या आपको लगता है कि आपने संविधान का जिक्र किया तो क्या ये मुल्क इस वक्त संविधान के रास्ते से या संविधान के माध्यम से नहीं चल रहा?
बिल्कुल नहीं चल रहा। जब लोग, लीडर्स इतना झूठ बोलते हैं सबके सामने, कहते कुछ है करते कुछ है।
जी, जी, जी,
तो देश कैसे चलेगा? सब जगह मैं तो देख रहा हूं, मेरी दृष्टि से सब झूठ चल रहा है।
जी
आप कहते एक हैं,
जी,
करते हैं बिल्कुल उल्टा।
जी।
आप डेटा फज करते हैं, आप सब चीज की क्रेडिट लेते हैं
जी,
और ये एक अथॉरिटेरियन की इमेज बाहर आ रही है। मैं तो बाहर से देखता हूं,
जी,
मैं यहां के लोगों से बात कर रहा हूं, दुनिया में बड़े बड़े लीडर से मिलता हूं।
जी, जी।
एक छवि बनाई जा रही है और एक रियलिटी है
जी,
ये दो चीजें बिल्कुल अलग है।
लेकिन सर इसको मैं समझना चाहता हूं आपसे। आपने जो बात कही कि एक सरकार जिसके लिए आप कह रहे हो कि वो नेता झूठ बोल रहे हैं या छवि अलग है और वादे अलग हैं, एग्जीक्यूशन अलग है, लेकिन वो पार्टी लगातार चुनाव जीत रही हो और हिंदुस्तान जैसे एक डेमोक्रेटिक कंट्री में आप मैंडेट के आधार पर ही तय कर सकते हैं, तो या तो क्या जनता उन पर भरोसा नहीं कर रही?
देखिए, बात यह है, नहीं बिल्कुल है, लेकिन सब जगह डेमोक्रेसी अभी डेंजर में है।
जी जी।
देखिए अमेरिका में क्या हुआ ट्रंप के टाइम में, देखिए ब्राजील में क्या हुआ, हंगेरी में क्या हो रहा है, फिलीपींस में क्या हो रहा है। सब जगह democracy is going through lots of strain because
जी,
जो इलेक्शन सिस्टम है सब जगह, वो कहती है कि आप 40% वोट ले आए तो आप जीत गए, और आप जीत गए तो आप 100% पे डिसाइड कर सकते हैं क्या करना है।
जी, जी जी, जी।
ये कोई डेमोक्रेसी नहीं है। In hyper connected world we need to redesign democracy.
जी।
अभी देखिए इंडिया में क्या हो रहा है कि आप 40% वोट से सीट जीत जाइए, क्योंकि हिंदू राष्ट्र वाले 40% लोग हैं, बाकी 60% हैं वो 4-5 पार्टी में डिवाइड हो जाते हैं, तो आप जीत ही नहीं सकते ना।
जी, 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 जी। लेकिन सर जब 303 सीटें जीतने वाली पार्टी पर जब ये हम सवाल उठाते हैं तो 190 और 200 पर सरकार बनाने वालों पर आप क्या कहेंगे? इससे पहले तो बहुत ही टूटी हुई।
वही कहेंगे, हम वही कहेंगे कि भाई सबको साथ मिलके काम करना है, हम वही कहेंगे, दूसरा कुछ नहीं कहेंगे।
जी, फ्रैक्चर मैंडेट वाले। जी जी, जी।
अगर आपके पास 190 सीट्स है और आप सबको साथ जोड़ रहे हैं तो सबको साथ लेके काम करना पड़ेगा।
हाँ, जी, जी।
ये देश डेमोक्रेटिक कंट्री है, India is a diverse country, सब तरह के लोग रहते हैं इंडिया में।
जी, जी,
ईस्ट में जाइए अलग प्रजा है, वेस्ट में जाइए बिल्कुल अलग प्रजा है, नॉर्थ देखिए, साउथ देखिए, इसमें एक सिस्टम नहीं चल सकती।
जी।
हम तो कह रहे हैं अभी कि देश की सुरक्षा, देश का भविष्य
जी।
जब ही बन सकता है जब आप सबको समान रखें।
साथ लेकर, लेकिन सर
हमारे वहां अभी भी कास्ट सिस्टम चल रही है।
जी।
हम हरिजन को कैसे ट्रीट करते हैं,
जी।
अदर कास्ट वालों को कैसे ट्रीट करते हैं, कितने लोग हैं गवर्नमेंट में ओबीसी के और एसटी
जी। एससी के जी।
के हैं, कितने लोग हैं मुसलमान गवर्नमेंट में, कितनी महिलाएं हैं।
लेकिन सर बीजेपी का क्या? जी। जी। जी।
ये सब अभी नहीं बदलेगा तो कब बदलेगा?
जी।
ये तो हम उल्टी दिशा में जा रहे हैं।
जी। लेकिन सर बीजेपी का कहना है तीन बातें, आपने जो बात की उसमें एक बात उन्होंने कहा भारत जोड़ो यात्रा के रेफरेंस में वो कहते हैं कि भारत तो टूटा ही नहीं है, और अगर भारत टूटा था तो वो कांग्रेस ने तोड़ा था 1947 में और फिर 1984 में। पहली बात आप इसका जवाब दीजिएगा।
ये तो देखिए, it's a matter of perception.
Ji.
Okay, आप कोई भी चीज को ट्विस्ट कर सकते हैं।
जी।
जब आप कह सकते हैं कि Gandhi ji was not the main leader but there were other leaders like Gandhi ji, तो आप झूठ ही बोलते हैं।
ji. जी। जी।
तो कांग्रेस ने भारत नहीं तोड़ा था 47 में।
जी।
That is the way everyone decided then, including British, including everything. So that's what we have.
Yes.
So let's not go back to history. See, there is no need for me to go back to Ganesh, Shri Krishna, Ram, all that. I'm accepting as it is. I want to look at future.
Yes.
I do not want to look at past.
Ji.
अभी तो क्या है, कुछ भी कहे आप, इमीडिएटली रिस्पॉन्स आ जाएगा। इंदिरा गांधी ने ये किया, पंडित नेहरू ने ये किया, ओके, गांधी जी ने ये किया।
जी। जी।
हमें कुछ नहीं सुनना, वो
जी।
जो है वो है।
नहीं तो इसका मतलब तो ये भी होता है कि अपनी गलतियों को नहीं मानना, एक तरीका ये भी होता है।
अनफॉर्चुनेटली नहीं, नहीं, not true.
जी।
वो अपनी गलतियां नहीं है, वो किसी ने वो टाइम में गलतियां की होगी शायद।
जी।
ये मेरी गलतियां कैसे हो सकती है?
जी।
ये कांग्रेस पार्टी की गलतियां नहीं है, वो जो लीडर उस टाइम में थे।
जी।
आप देखिए, जब डिसीजन 1950 में होता है, उसको आप 2020 में एनालाइज नहीं कर सकते,
जी। ठीक है।
because you are analysing on 2020 framework.
ji. ठीक है, लेकिन सर वो फ्यूचर, बिल्कुल।
आप जाइए 1915 में क्या हुआ था, उस वक्त को एनालिसिस करिए और जो भी लीडर ने डिसाइड किया, एक्सेप्ट it and move on.
जी। ji. Future को लेकर BJP के Pitroda साहब, फ्यूचर को लेकर बीजेपी कहती है कि फ्यूचर के हिसाब से हम भारत जो है तीसरे नंबर की इकोनॉमी बनने वाले हैं। सबसे बड़ी बात, जीडीपी हमारा लगातार बढ़ रहा है।
देखिए, तीसरे नंबर की, सुनिए सुनिए, ये सब बोगस है, ये
मैं सवाल छोटा सा पूछ लेता हूं आपसे, सवाल पूरा कर दूं बीजेपी का। जी, जीडीपी लगातार बढ़ रही है हमारी, डेवलपमेंट हमारा लगातार बढ़ रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहा है, ये फ्यूचर की बात है।
सब बोगस है। सुनिए,
आप उस पर जवाब दीजिए, मैं आपको बीजेपी की बात बता रहा था। जी।
देखिए, ये फ्यूचर कैसे हुआ भैया?
जी।
किसने बीज डाले थे?
जी।
अगर आपको यही सुनना है तो ये बीज किसने डाले थे?
जी। जी।
किसने IIT, IIM, CSIR, atomic energy, space research, C dot, telecom, mobile phone बनाया था? और फ्यूचर तीसरी वर्ल्ड की इकोनॉमी होगी क्योंकि हमारे पास 1.5 बिलियन लोग हैं।
जी।
सो don't confuse with तीसरी economy. Okay, don't get too excited because there are 1.5 billion people. वो मैथमेटिक्स करिए, अगर 150 मिलियन होते तो तीसरी इकोनॉमी नहीं होती,
जी। जी। जी।
समझे? तीसरी इकोनॉमी इसलिए है कि हमारे पास 1.5 बिलियन लोग हैं। So it has nothing to do with BJP, it has nothing to do with present government, and I am telling you with very clear mind, it has to do with the seeds we all planted together, which include everybody.
Ji. Yes.
Okay, Vajpayee ji also planted seeds.
Yes.
So I am not saying the seeds were planted only by Congress.
Ji sir, एक चीज याद आती है, आपने सीड्स का, जी
ये सब देखिए, ये सब ट्विस्ट करके लोगों को उल्लू बनाने के लिए बोला जा रहा है।
जी सर, सीड्स का आपने जिक्र किया तो कंप्यूटर रेवोल्यूशन में जब भी बात होती है हिंदुस्तान में तो Sam Pitroda का नाम आता है। आज हम डिजिटल इंडिया पर पहुंच गए हैं। इस पूरे जो सफ़र है इसको आप कैसे देख रहे हैं? क्या आपने जो सीड्स बोए थे उसका ठीक से नतीजा मिल रहा है? आज हम वहां पर डिजिटल इंडिया के नाम पर।
देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये भी क्लैरिफाई करूंगा कि अकेले Sam Pitroda कुछ नहीं कर सकते,
जी जी, मैंने कहा उसमें नाम आपका था, अब आप बहुत विनम्र हो रहे हैं, आपकी ये वो है विनम्रता।
ठीक है। बहुत सारे लोग थे उसमें, इंडिया के सब जवान इंजीनियर्स थे, राजीव गांधी का पॉलिटिकल will था, इंडियन एंटरप्रेन्योर्स थे।
जी जी जी, but idea is important.
No one person provides some direction.
Yes.
Space में भी ऐसा हुआ, देखिए स्पेस में साराभाई ने डायरेक्शन दिया, मिल्क प्रोडक्शन में कुरियन ने डायरेक्शन दिया, एटॉमिक एनर्जी में भाभा ने डायरेक्शन दिया, एग्रीकल्चरल रेवोल्यूशन में सुब्रमण्यम एंड अदर्स ने डायरेक्शन दिया।
जी जी, कोरियन, जी जी।
सो ये तो हम सब लोगों का काम है,
जी।
हमारा काम था, हमने किया, लोगों ने साथ दिया तो कुछ बन गया।
जी।
इससे हम हीरो नहीं बनते, देश हीरो बनता है।
जी। जी।
सो आप अभी डिजिटल इंडिया की जो क्रेडिट ले रहे हैं वो बिल्कुल गलत है।
जी जी।
आपको क्रेडिट सबको देनी है।
जी।
ये तो प्राइम मिनिस्टर डिजिटल इंडिया की भी क्रेडिट ले रहे हैं। अरे भी कमाल की बात है ये। Prime Minister can't even spell according to me what is digital India, with all the respect to Prime Minister. Okay, और आप कैसे ये कर सकते हैं? और आपको दिल में क्यों ये बराबर लग रहा है? हमें तो वही सवाल उठ रहा है कि आप क्रेडिट लेते हैं और आपको ये कैसे सूट होता है?
जी।
आप क्यों लोगों को क्रेडिट नहीं लेने देते कि भी ये मेरा काम नहीं है,
जी,
ये काम तो साइंटिस्ट का है, एंटरप्रेन्योर्स का है, यंग टैलेंट का है, लेकिन you are very quick to take credit. हमें खुद को ये अच्छा नहीं लगता, लेकिन जो जिसको चाहिए वो कर रहे हैं, हम क्या करें?
जी। जी। सर, आप कांग्रेस के ओवरसीज एसोसिएशन को और ग्रुप को देख रहे हैं, संगठन को देख रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के लिए भी लोग ज़्यादातर मानते हैं कि जो हमारे एनआरआईज हैं उन्होंने बड़ा कंट्रीब्यूट किया है और उनका बहुत सपोर्ट है मौजूदा गवर्नमेंट को। आप कैसे देखते हैं वहाँ पर ओवरसीज़ में इन दोनों पार्टीज़ को?
देखिए, ओवरसीज में अलग अलग के लोग हैं।
जी।
एक ग्रुप है मिडल ईस्ट में, दूसरा ग्रुप है यूरोप में, और तीसरा ग्रुप है अमेरिका कनाडा में, ये तीनों ग्रुप अलग अलग हैं।
जी। जी। यूएस कनाडा। जी।
एक इंटेलेक्चुअल है, बिजनेस वाले हैं, सर्विस वाले हैं, लेकिन इसमें टेम्पल वाले बहुत हैं।
जी।
जो जो लोग टेम्पल वाले हैं, जो जो लोग ऐसा मानते हैं कि हमारा धर्म परदेश में हम ही संभालेंगे, हमारे बच्चों को गीता पढ़ाएंगे, हनुमान चालीसा पढ़ाएंगे, मंदिर बनाएंगे, शनिवार को टेम्पल में जाएंगे, वो naturally with all respect to them will support BJP.
जी। जी। Yes.
जिनकी विचारधारा अलग है, जो ग्लोबल सिटीजन है,
जी। जी।
जो मानते हैं डेमोक्रेसी में, फ्रीडम में, ह्यूमन राइट्स में, जो मानते हैं कि देश को आगे बढ़ने के लिए धर्म की जरूरत नहीं है, कर्म की जरूरत है, वो लोग शायद कम हैं।
जी।
और ये तो एक मीडिया ने हवा बनाई रखी है।
जी।
आप लोग सबने एक ऐसा माहौल किया है कि जो सब दुनिया ऐसी मानती है कि सब कुछ हो रहा है देश में, वो खाली बीजेपी की
जी।
वजह से हो रहा है।
स्ट्रेंथ से ही हो रहा है।
जी
वो भैया सच बात नहीं है।
जी
आप समझिए, सबको क्रेडिट दीजिए। मैं किसी के बारे में बुरा नहीं कह रहा भैया।
जी,
I have nothing against anybody. Okay, there are lot of BJP people who do good work.
ji,
We have to respect them.
ठीक है
We have to love them.
Sir. अब एक चीज,
Okay, because they are working for the country.
Yes,
But when they divide based on religion, that is the division that bothers me.
okay, Ji
How could I live in India where there is no Muslim?
Ji
I grew up with Sairi. I grew up with Qawwali.
जी। तो यहाँ कोई मुसलमानों को निकाल तो नहीं रहा सर?
I grew up with seeing all my great actors.
मुसलमानों को कोई निकाल थोड़ी रहा है हिंदुस्तान में sir?
No, it is not a question of nikaling. It is a question of treating them with dignity, respect.
ji, okay, Yes. एक आखिरी सवाल समझना।
Okay, it is not a, see, this is the kind of conversation we have.
Yes
I'm not saying कोई निकाल रहा है।
जी
आपने सीधे बोल दिया कि निकाल कौन रहा है। भाई मैंने तो ऐसा कहा ही नहीं कि कोई निकाल रहा है।
जी जी,
It is the tone of the conversation in the country which has changed.
yes
We have to lower down the tone.
yes, that's important thing.
We have to really respect each other.
Okay
मैं जब भी इंडियन टीवी पे डिस्कशन देख रहा हूं, वो झगड़ा ही होता है।
जी जी
कोई अच्छी तरह से प्रेम से बात नहीं कर रहा टीवी पे, क्योंकि सब
जी सर, एक जी
दुखी हैं अंदर से।
जी एक सवाल समझना चाहता हूं सर, आखिरी है कि वक्त कम है, कि भारत जोड़ो यात्रा के लिए मुझे दिल्ली में कुछ लोगों ने बताया कि ओवरसीज से भी कुछ कांग्रेस के जो कार्यकर्ता हैं या सपोर्ट करने वाले लोग हैं वो जुड़ने वाले हैं यात्रा में 30 जनवरी तक। दूसरी बात, इसका कोई पॉलिटिकल वो देखते हैं आप, कल्मिनेशन समझते हैं 2024 के हिसाब से?
देखिए, बहुत सारे लोग ऐसे हैं ओवरसीज कांग्रेस में
जो
जो कांग्रेस की विचारधारा को डीपली समझते हैं, मानते हैं, उनके फैमिली में सब कांग्रेसमैन हैं।
जी जी
सो वो जब देश जाते हैं वापिस उनके फैमिली को मिलने,
जी,
और जब देख रहे हैं कि भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, तो नेचुरली उनको भी साथ एक दिन दो दिन चलना है, तो सीधी बात है ये।
तो वो आना चाहते हैं, इधर जुड़ना चाह रहे हैं।
बिल्कुल। अब भारत जोड़ो यात्रा इलेक्शन में क्या होगा वो तो इंडियन पब्लिक को डिसाइड करना है, हम थोड़ी डिसाइड कर सकते हैं।
जी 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 सर, आप समझते हैं ना हिंदुस्तान को और पॉलिटिक्स को, आपसे ज़्यादा कौन समझता है?
अगर इंडियन पब्लिक,
आप सब हिंदुस्तान में आप इतने लंबे समय तक रहे हैं।
ऐसा नहीं भैया, हमने 40 साल काम किया देश में, हमें देश ने मौका दिया, हम देशवादियों का बड़ा बड़ा आभार मानते हैं, हमें बहुत सारा प्रेम मिलता है आपसे और सब लोगों से।
जी जी, इसीलिए मैं पूछ रहा हूँ। जी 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 जी
And I am thankful for the opportunity given to me by people of India.
Yes sir.
I love every part of India, believe me.
Ji.
I live abroad, but in every drop of my blood, India lives all the time.
लेकिन सर कांग्रेस के reference में आप कुछ नहीं बोलना चाहते 2024 के?
It is unfortunate that my children
Yes,
are very different, which is okay. That's how life works.
okay, yes, that life work. लेकिन सर ये 2024 में कांग्रेस रेफरेंस से आप कोई मुझे जवाब नहीं दे रहे हैं, कुछ क्या देख रहे हैं आप?
वो तो मैं यही कह रहा हूं आपको कि देश के लोगों को समझना है कि आपको कैसा देश बनाना है।
जी जी।
अगर आपको खाली हिंदू राष्ट्र ही बनाना है,
जी,
आपको दंगा फसाद चालू रखना है, आपको पाकिस्तान को हमेशा एनिमी की तरफ देखना है,
जी, जी,
आपको देश का ध्यान फालतू मुद्दों पर उठाना है और आपको एक्सेप्ट नहीं करना है कि नौकरियां नहीं मिल रही है, महंगाई बढ़ गई है, violence has increased, security is a problem, and we are all not living together with love, affection, respect for each other.
जी, जी,
जब देश के लोग ये समझेंगे तब वो वोटिंग बराबर करेंगे, अगर नहीं समझेंगे तो नहीं करेंगे। ठीक है, चलेगा, देश तो रहेगा, हजारों साल से है हिंदुस्तान और हजारों साल चलेगा, क्या फर्क पड़ता है।
जी, जी, जी। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका पित्रोदा साहब कि आपने वक्त निकाला, हमारे लिए वक्त दिया। आपसे मिलकर भी बहुत अच्छा लगा। बहुत लंबे समय बाद एक बड़े हीरो को, हिंदुस्तान में बहुत लोग आपको बड़ा हीरो मानते हैं, तो आपने वक्त निकाला उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिए आप।
बहुत बहुत धन्यवाद भैया, thank you for giving me opportunity.
जी,
लेकिन समझिए कि मैं I am not against anybody, I am for India, I am for India which is for everybody.
yes, thank you very much sir, thank you very much sir to joining us, thank you very much. News India पर आप बात कर रहे थे Sam Pitroda साहब के साथ, Sam Pitroda साहब को सुन रहे थे। आपसे चर्चा हो रही थी सरकार किस तरह से काम कर रही है, जीडीपी और इस सब पर बात हो रही है। आपने इतना लंबे समय तक भारत के साथ काम किया, भारत सरकार के साथ काम किया, भारत में काम किया। यदि आज आप दिल्ली में होते, इस सरकार के साथ होते, तो कैसे भारत को बदलते या किन नीतियों को आप बदलना चाहते?
ये बहुत बड़ा सवाल है। सबसे पहले मैं सब नेताओं को विनंती करूंगा
जी
कि we need peace, love, truth, trust in the country.
जी।
सबसे पहले यह कहूंगा कि सबको गले लगा लीजिए, जैसे भी हो वो हमारे हैं।
जी।
It is like हमारी फैमिली में कोई अपंग हो तो हम उसे ज्यादा प्यार करेंगे, कम नहीं करेंगे।
छोड़ते नहीं,
ये पहली चीज है। दूसरी चीज, respect our constitution, follow it as much as we can and don't lie to people, don't mistrust people, don't be authoritarian. And ultimately, I would like to do one more most important thing, decentralized country to district level.
Ji
Completely. Every district should be given total responsibility with elected political officers, which we don't have. आप देखिए हमारे देश में मेयर का कोई काम नहीं आजकल,
yes जी
कमिश्नर सब चलाते हैं।
जी
शिकागो का mayor is more powerful than anybody around.
Ji
So we have to empower our mayors, then our cities will flourish. Our cities cannot flourish by deciding in Delhi.
yes.
All 740 districts should be given complete independence. Let them worry about their water, their electricity, their road. Let them decide on their teachers and not decided by some bureaucrat in Delhi.
yes.
What should the local teacher be paid? When we were little children, teachers were paid by local community.
Yes.
And local community decided कि क्या तनख्वाह देनी है। वो सबकी तनख्वाह एक तो हो नहीं सकती।
Ji
So biggest demand in the country today, according to me, is to decentralize and create new economy.
ji.
ये जो वेस्टर्न मॉडल है ना इकोनॉमी का, वो इंडिया में नहीं चलेगा
हाँ, ये समझाइए आप बात, क्योंकि इकोनॉमी डेवलपमेंट की बात लगातार हो रही है कि हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है।
बिल्कुल। इसी हमने अभी एक नई किताब लिखी है, it is called Redesign the World.
जी जी yes, what is the idea about the redesigning?
Okay, the idea is कि world was last designed when I was born. जिस डिजाइन ने United Nations, World Bank, IMF, NATO, WTO, WHO को जन्म दिया,
जन्म दिया।
दुनिया पूरी वो डिजाइन से चलती है, हम भी वही डिजाइन से चलते हैं। जीडीपी बढ़ा, जीडीपी नहीं बढ़ा, अरे भाई don't mean anything anymore. It used to mean a lot. Okay. So we are taking Western model of development as the ultimate. We are going to be superpower. अरे भाई, you have 400 million people who can't live comfortably. What are you talking about becoming a superpower? ये कैसा पागलपन है? ये जो हमें सुपर पावर होना है, ग्लोबल का लीडर होना है, अरे घर का तो पहले ठिकाना करो भैया। ओके, ये खाली बकवास में लोग
तो लेकिन सर ग्लोबल लीडर होने से ऐसा लगता है ना कि हमारी वॉइस जो है ज़्यादा बढ़ गई है, सब लोग मान रहे हैं आज की तारीख।
नहीं, झूठ है सब, वो सब कोई पूछता नहीं यहाँ पे।
जी
हम तो यहाँ रहता है ना परदेश में,
जी
कोई एक पैराग्राफ इंडिया के बारे में यहाँ नहीं आता न्यूज़पेपर में।
जी।
और इंडिया में आप सब लोग कह रहे हैं कि हमारी बड़ी नामना हो गई है परदेश में, झूठ है।
जी
Of course, we are a large nation, so people have to pay attention to us because we are a country of 1.5 billion.
yes
You can't ignore.
yes.
Our Indians are all over the world.
Yes.
They are running best of the best companies, best of the best banks. That's Indian talent.
Yes.
Don't confuse that. India will be respected when Indian poverty will be eliminated.
Yes.
India will be respected then when 400 million people will not have malnutrition problem.
Yes.
India will be respected when there will be power 24 hours a day everywhere.
Yes.
Okay, that is the India we will talk about.
लेकिन sir ji Ji
So I'm coming to that. So we have to change the economic framework, which is more decentralized. अभी क्या है, few people are becoming very rich and lots of people are very poor.
जी, आज ही ऑक्सफॉम की report आई है, उसमें कहा Ji.
So we need to decentralize our economy. We need to really respect our artisan, unorganized labor. We need to do work at district level. We need Gandhian approach
ji
to economic development and not Western approach.
ji जी। लेकिन सर सरकार का या समझिए बीजेपी का कहना है कि प्रधानमंत्री ने स्वच्छ भारत योजना चलाई, ये भी आम आदमी से जुड़ी हुई है। शौचालय योजना, जबकि प्रधानमंत्री जो पहले रहे हैं वो तो बड़ी बड़ी बातें करते रहे, लेकिन उन्होंने शौचालय योजना चलाई। फिर उज्ज्वला योजना गरीब महिलाओं के गैस के लिए, किचन के लिए चलाई। तो इस तरह की योजनाएं हैं। या फिर जो डीबीटी का जो बड़ा काम कहा गया कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जो है वो एक बड़ा काम हुआ।
अच्छा है, जो अच्छा काम किया वो अच्छा है, we respect that.
जी
Okay, जो भी अच्छा काम किया, which is good.
Ji
We are not, I'm not criticizing everything.
Ji Yes
Please don't get me wrong. जो अच्छा किया वो अच्छा ही है.
जी। तो इन सब ji,
If people think it is good, then it is good. If Indian women think that by giving gas, they have benefited, I am all for it.
no, don't you think so?
No, I don't know because I don't use gas.
Yes. नहीं, लेकिन सर आप तो लोगों से जुड़े रहे हैं, आपने लोगों के लिए बड़े प्लान बनाए हैं।
You should ask the consumer. ठीक है, लेकिन लोगों का सुनिए, आप लोगों का सुनिए, सरकार का मत सुनिए, लोगों का सुनिए।
जी जी जी
आप 1000 गांव में जाके 1000 लोगों को पूछिए कि गैस का फायदा हुआ, if they say yes, I am all for it भैया।
ji ji जी। सर एक चीज आपने कही कि लोकल लेवल तक जो है एडमिनिस्ट्रेशन चले, लेकिन आप सोचिए कि जब आप थे सरकार में या आपके साथ सरकार चलती रही तो हम प्लानिंग कमीशन में सब तय करते थे, जैसलमेर से जम्मू तक एक ही योजनाएं बनाते थे।
उस वक्त ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं थी।
जी
सी, गांधी जी का जो राम राज्य का ड्रीम था,
जी,
that could not be realized because there was no internet.
Yes.
उस वक्त जो इंटरनेट होता गांधी जी के जमाने में तो हिंदुस्तान अलग होता। अभी हमारे पास इंटरनेट है, सब जगह लग गया है, उसका उपयोग डिसेंट्रलाइजेशन में करिए, उसका उपयोग सेंट्रलाइजेशन में मत करिए।
जी,
ये एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है कि hyper connectivity should be used to redesign India. अभी क्या हो रहा है कि हाइपर कनेक्टिविटी से आप ज्यादा कंट्रोल कर रहे हैं,
जी,
जो हो रहा था वही हो रहा है हाइपर कनेक्टिविटी से। अगर हाइपर कनेक्टिविटी से आप छोटे छोटे लोगों को एम्पावर नहीं करेंगे तो डेमोक्रेसी कैसे आएगी?
जी।
सो आपको फार्मर को एम्पावर करना है, आपको टीचर को एम्पावर करना है, लोकल हेल्थ वर्कर को एम्पावर करना है, कंप्लीटली डिसेंट्रलाइज the system. अब देखिए हमारे वहां जस्टिस अभी 30 to 36 million court cases are pending.
Yes, more than that.
Okay, अब ये कैसा देश है भैया? और एक जगह आप बात करें hyper connectivity, super power, world leader, going to lead the G20, and दूसरी जगह it takes 20 years to settle a court case.
Yes, लेकिन अभी तो उसमें बड़ा झगड़ा सर जस्टिस अपॉइंटमेंट को लेकर चल रहा है, कॉलेजियम वर्सेस एनजेएसी।
तो आप हाइपर कनेक्टिविटी का उपयोग करिए और ऐसा कहिए कि भाई हर केस 18 महीने में सेटल हो जाएगा और ये 36 मिलियन कोर्ट केसेस पेंडिंग है उसको जीरो कर देंगे। आप लगाइए नासकॉम को और सब बड़ी बड़ी जो सॉफ्टवेयर कंपनियां हैं उनको लगाइए काम पे।
बड़ी।
ये काम करना है देश में, यो तो कोई पूछता ही नहीं है और बोल रहे हैं हम सुपर पावर होंगे। अब आप कैसे सुपर पावर हो सकते हैं जब कंट्री में 36 मिलियन कोर्ट केसेस पेंडिंग है? अभी मैं पढ़ रहा था कि एक कोर्ट केस है जो 1989 से चल रहा है, कमाल की बात, लोग मर गए सब, कोर्ट केस चल रहा है।
जी। लेकिन सर, जजेस की जो वैकेंसीज हैं वो बहुत पड़ी हैं, तो मैं आपसे समझना चाहता हूं जो अभी कंट्रोवर्सी चल रही है एनजेएसी वर्सेस कॉलेजियम, उसको आप कैसे देख रहे हैं?
ये देश बदलना है। देखिए, let जजेस decide what is good for our court system.
Yes,
Let us not have political interference. But tell them that we will give you all the freedom to hire all the judges, but you must settle 36 million court cases in 2 years.
yes,
आप उनको दीजिए, ओके? आप फालतू चीज पे झगड़ा कर रहे हैं, जो मेन चीज है उसकी बात ही नहीं कर रहा। मैं तो कभी नहीं सुनता कोई भी जज से कि we will reform using technology
technology,
and give speedy justice.
yes,
उसकी तो बात ही नहीं होती है, और सब लोग उल्टी सीधी बात करते रहते हैं पूरा दिन।
जी
ये पता नहीं क्या हो गया हमारे दिमाग को कि हम समझ नहीं सकते कि क्या सच है, क्या झूठ है, क्या करना है, क्या नहीं करना है।
जी जी। सर, क्या आपको लगता है कि देश का पॉलिटिकल पैराडाइम बदल गया है? असली प्रॉब्लम वो है?
बिल्कुल बिल्कुल पैराडाइम बदल गया है।
जी।
हमें देश को डिसेंट्रलाइज करना है, हमें इंटेलिजेंट ऑनेस्ट लोगों को पॉलिटिक्स में लाना है।
जी।
आज क्या है कि पढ़े लिखे ऑनेस्ट लोग को पॉलिटिक्स में नहीं आना।
जी।
वो बोलते हैं इसमें कौन लफड़ा करेगा, ये सब लोग झूठ बोलते हैं, इससे दूर रहिए, which is not good for the country. Okay, we need qualified people, honest people, people who want to give something and not take.
Yes.
See, आजादी के जमाने में everybody wanted to give something.
Yes.
Nobody took anything. सब झोली वाले धोती वाले थे।
जी।
अभी तो आप देखिए पॉलिटिक्स में सब मॉन्ट ब्लांक पेन और फैंसी वॉच वाले हैं।
जी। लेकिन सब पढ़े लिखे लोग हैं सर, बड़े टेक्नोक्रेट हैं, बड़े बड़े यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए लोग हैं।
पढ़े लिखे हो गए तो भी ठीक है, सब नहीं है, जो है वो अच्छा है, लेकिन उनको भी समझना है कि पॉलिटिक्स आप करते हैं क्योंकि आपको कुछ देना है देश को।
जी, ज़्यादातर। जी जी जी
जब हम टेलीकॉम में आए तो हमें बिल्कुल क्लियर था
जी
कि हमारा ऑप्शन है, एक बड़ा धंधा कर सकते हैं खुद के लिए या देश के लिए सेवा कर सकते हैं। हमने डिसाइड किया हमें धंधा नहीं करना, हमें बिलियनर नहीं बनना है, हम आके 1 रुपया सैलरी में काम करेंगे 10, 15, 20 साल तक, क्योंकि हमें देश ने बहुत दिया है,
जी, जी,
हमें और देश से कुछ नहीं चाहिए।
जी।
ऐसा सब लोग सोचेंगे तो देश बदलेगा।
जी।
अगर हम ऐसा सोचेंगे कि पॉलिटिक्स में जाके और पैसा बनाएंगे तो देश कैसे बदलेगा भैया?
जी सर, पित्रोदा साहब का मेरे साथ होने का एक फ़ायदा मैं उठाना चाहता हूँ, माफ़ कीजिए, कि उनका इतना लंबा एक्सपीरियंस है। मैं समझना चाहता हूँ राजीव गांधी टू Rahul Gandhi, कैसे आप देखते हैं?
देखिए, Rajiv Gandhi was a product of an incident कि उनकी माताजी की हत्या हुई
जी
और वे पावर में आए।
जी।
उस वक्त देश का मूड अलग था। So he had a very large majority. He was inexperienced. We were all inexperienced. I didn't have experience, but we were full of enthusiasm.
Enthusiasm,
We wanted to do something. We didn't know everything. We were learning in the process. We were young. I remember Jairam Ramesh worked with me. He was even younger. And that youth was very important because Rajiv Gandhi was young. So we had a dream created around youth, technology, and he had a plan to take India into 21st century with respect, with little more head high.
yes,
Lekin Indian politics require maneuvering, which he did not know well, lying, which he did not do, manipulating people, which we all didn't know how to do. So slowly and slowly, politics took over us.
yes,
But we were focused on technology. Technology missions were introduced. We created immunization program, which ultimately eliminated polio. We created program on oil seeds, milk production. Today, we are the biggest producer of milk.
milk product,
We started vaccine production. Today, we are the largest producer of vaccine. All those seeds were planted in Rajiv Gandhi's time. But we did not live in the government to see the fruits, which is okay.
yes, ठीक है
Those who plant seeds don't worry about fruits.
ji,
They should not.
या
Fruits are for the next generation.
Yes,
Okay. So Rajiv Gandhi was a different era.
Rahul Gandhi era was very different.
Yes,
Manmohan Singh was Prime Minister. At times, I believe firmly that I wish Rahul Gandhi had joined Manmohan Singh government, but it was his option.
yes, yes,
He selected his options, which is fine. I respect that. Okay. But from my perspective, it would have helped Congress Party and India and Rajiv Gandhi and Rahul Gandhi also.
if you join.
But we all have our perceptions. So Rajiv Gandhi was a different era, different man, different circumstances, different technology.
Ji
Today, social media has made everybody a journalist.
ji sir, एक छोटी सी बात समझना चाहता हूँ, वक्त नहीं है, कि Rahul Gandhi जी बहुत अच्छी बातें करते हैं, बात कर रहे हैं देश को जोड़ने की ये सब, लेकिन आप समझते हैं हकीकत क्या है कि बिना पॉलिटिकल पावर के आप कुछ नहीं कर सकते। तो ये जो बात है कि नहीं मुझे पावर नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, मैं ये बदल दूंगा, बिना पॉलिटिकल पावर के कम से कम हिंदुस्तान में तो नहीं बदला जा सकता। तो आप अपने सपने को पूरा करने के लिए जिस मंजिल पर पहुंचना है वहां जाना ही नहीं चाहते, तो फिर क्या बात कर रहे हैं?
नहीं, ऐसा नहीं है। गांधी जी थे,
वो जमाना बदल गया ना सर, आपने कहा ना चेंज हो गया जमाना।
गांधी जी का एग्जाम्पल लीजिए। अब do not change, techniques change.
ji
Okay, so अभी भी if Congress party comes to power, things can be changed.
Yes,
For that you need, but who takes power in the Congress party is a different issue.
Yes
समझ में आया?
Ji
So, of course, I agree with you that to bring about generational change, you have to be in power. I agree.
ji. चलिए, thank you sir, thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने वक्त निकाला और आप अपना ख्याल रखिएगा, बहुत शुक्रिया, thank you. आप सुन रहे थे Sam Pitroda साहब को, इंडियन ओवरसीज कांग्रेस के चेयरमैन हैं Sam Pitroda साहब, जो Rahul Gandhi और राजीव गांधी दोनों की भी कंपैरिजन कर रहे थे और देश की मौजूदा राजनीति पर भी। वक्त एक छोटे से ब्रेक का, लेकिन आप कहीं मत जाइए क्योंकि News India पर खबरों का सिलसिला जारी है और 8 बजे मुलाकात करेंगे सत्य की विजय में।